काफी सारे ऐसे बच्चे हैं जो 12th क्लास या 10th क्लास में फेल हो गए हैं किसी भी वज़ा से या एक्जाम नहीं दे पाए हैं या उनके नंबर कम आए हैं या दुबारा एक्जाम देना चाहते हैं तो ऐसे बच्चों के लिए एनाइस के अंदर एक बहुत ही अच्छा सारे में यह कब कब आपका उन डिमांड एक्जाम कंड़क्ट होता है कहां पर आपके घर से कितनी दूर एक्जाम कंड़क्ट होगा और इसका रिजल्ट कब तक आएगा और इसके फायदे क्या हैं और साथ में इसके नुक्सान भी देखेंगे के नुक्सान क्या हैं क्या प के फिलाल अभी on demand exam conduct कराया जाएंगे उसके बाद October में नहीं होगा और नवंबर में होगा फिर दिसंबर जनवरी फरवरी और मार्च के अंदर आपका exam conduct कराया जाएगा तो फिलाल अभी बात कर लेते हैं जो जुलाई अगस्तुर सेप्टेंबर के अंदर on demand exam conduct कराया जाता है इसके अंदर वो बच्चे भाग लेते हैं जो बच्चे कहीं पहले फेल हो चुके हैं किसी भी बोर्ड से फेल हो चुके हैं चाहे वो एनएस बोर्ड से पहले पढ़ाई कर रहे हो या फिर किसी अदर इस्टेट बोर्ड से पहले साइड से करना हो या किसी और सब्जेक्ट के उनको requirement कहीं पर पढ़ रही है तो उन सब्जेक्ट के अंदर भी हो और आम से चार सब्जेक्ट तक अपने exam on demand के अंदर वो दे सकते हैं अब इसके जब आप exam देते हो उसके 45 डेज बाद आपका result declare हो जाता है लगबग आपका seat book करने का और exam का और practical का जो process है वो एक महीने के अंदर अंदर हो जाता है तीस दिनों के अंदर अंदर यह सारा process हो जाता है यह आपके उपर है कि आप उसको कितना जल्दी करना चाहते है क्योंकि seat इसमें आपको book करनी पड़ती है आप अपन on demand का जिसकी वजह से सबसे जादा बच्चे on demand exam देते हैं वो है समय कम लगता है on demand के अंदर यानि के आप एक महीने के अंदर अपना exam वगरा theory और practical सारी चीज़ देते और उसके बाद आपका result declare हो जाता है तो इसके में आपको बहुत ही कम समय में आप अपना साल बचा करके आपको कहीं भी admission ले सकते हो यानि कि आपका समय कम लगता है वहीं public exam की बात करें जो अगला public exam conduct करा जाएगा वो आपका October में होगा जिसके अंदर अभी 3-4 महीने आपको लगेंगे तो उसमें समय जादा लगता है जिसका result भी आपका December में आएगा लगवग 5-6 महीने बाद आपका result declare होगा तो उतने आपके पास अगर समय नहीं है तो आप on demand से कर सकते हैं कुछ जिसके कमी भी है कमी क्या है इसमें थोड़ा सा खर्चा जादे आता है as compared to public exam public exam की फीस थोड़ी कम होती है और on demand की फीस जादा होती है क्योंकि आप इसमें अपनी demand के according exam कराते हो जिसक इसके center कम बनते हैं on demand में बच्चे कम exam देते हैं तो इसके center भी कम होते हैं तो इसलिए इसका center आपके घर से दूर पड़ सकता है अगर बात करूं इसके passing percentage की तो on demand का passing percentage का जो ratio थोड़ा कम है as compared to public exam वो क्यों क्योंकि public exam के अंदर TMA होते हैं थोड़ी marking lenient होती है और बच्च थोड़ी कम रह जाती है अब बात कर लेते हैं इसके procedure की कि इसका पूरा procedure क्या है admission लेनेगा तो अगर आपको admission लेना है तो आप किसी expert के थुरू ही अपना admission कराएं on demand में क्योंकि अगर आपने कोई भी mistake कर दी क्योंकि जैसे ही आपने form फिल करा और आपने payment कर दी और आपने तीन सब्जक्ट के exam देने पड़ेंगे और दो सब्जक्ट के आपके marks transfer हो जाएंगे तीओसी का मतलब होता है transfer of credit यानि के आपके दो सब्जक्ट के mark transfer हो गई और तीन के आपने exam दे दिये उसके लिए आपके पास original mark seat होनी चीए fail वाली जिस board से आप fail हुए हो वो आपको submit क कि अंदर अपनी seat book करा सकते हैं काफी सारे बच्चों की seat book नहीं हो रही वो खुद कर रहे हुए उन्हें दिक्कत आ रही है कोई कहरें सर हमें option नहीं मिल रहा कोई कहरें के सर हमें पता नहीं चल रहा तो आप बिलकुल घबराएं नहीं आप हमारे थुरू आप अपना pre registration कर कर देंगे और जैसे seat open होगी आपका तुरंत वहां पर हम exam conduct खरा देंगे तो सामने नंबर दिख रहा है इस नंबर पर call करके या फिर what's up करके आप हमसे अपनी seat book करा सकते हैं ठीक है दोस्तों मिलते हैं अगले session में तब तक के लिए keep studying by study